जी फ्रेंड्स, dry prime का वर्ड सुना है आपने HPLC एनालिसिस में, और इससे रिलेटेड एक टर्म होती है Purge valve. तो इन दोनों का आपस में क्या रिलेशन है और सेकंड Purge valve को किस तरह यूज किया जाता है और dry prime क्या है, इसका पर्पस क्या होता है HPLC एनालिसिस में। तो ये दोनों चीज़ें रिलेट कर रही है HPLC troubleshooting के। आज का फोकस ये रहेगा, मैं आपको क्लियर करता हूँ कि dry prime basically क्या है और किस तरह यूज़ करते हैं और क्यों यूज़ करते हैं और Purge valve का इससे क्या रिलेशन है और उसको किस तरह यूज़ करते हैं। क्लियर? देखिए, आज जब भी आप HPLC एनालिसिस करते हैं तो कॉमनली एनालिस्ट बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करता है कि HPLC में एयर ट्रैप हो गया है, HPLC में एयर आ गई है। डेफिनेटली जब सिस्टम में एयर होती है तो आपका पीक एरिया में वेरिएशन आने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, जिससे आपकी आरएसडी आउट होती है, आपकी एनालिसिस बहुत ज़्यादा इफेक्ट करती है, आपके, आपकी एक्यूरेट वे में आपकी जो एनालिसिस वो आगे नहीं जाती। तो dry prime और Purge valve ये दोनों बड़े रिलेट है एक दूसरे से। इनका मेन पर्पस ये होता है कि HPLC के अंदर अगर एयर आ गई तो उसको कैसे रिमूव करना है। ठीक है, तो पहले थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि Purge valve क्या है। देखिए, Purge valve के थ्रू भी आप अपने सिस्टम से एयर रिमूव करते हैं। नॉर्मली क्या होता है, अगर जो डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट में डिफरेंट ऑपरेशन थोड़ा सा होता है, लेकिन टर्मिनोलॉजी सेम है कि आप HPLC का फ्लो रेट हाई करके, ठीक है, हाई फ्लो रेट करके Purge valve खोल देते हैं, जिससे आपका जो एयर होती है वो ऑटोमेटिकली निकलना शुरू हो जाती है। ठीक है, थोड़ी देर बाद कुछ देर के लिए आप छोड़ते हैं और आपका फ्लो से बबल्स निकलते हैं, फिर आस्ता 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 फ्लो आना, एक कंटिन्यूस फ्लो आना शुरू होता है, तो आपके सिस्टम से एयर निकल जाती है थ्रू Purge valve. अब इसमें आपको कॉलम या यूनियन लगाने की जरूरत नहीं होती। अगर कॉलम भी लगा हुआ है तो नो इशू, यूनियन भी लगा हुआ है तो नो प्रॉब्लम, क्योंकि जब आप Purge valve खोलते हैं तो आपका कॉलम से डिस्कनेक्शन डिस्कनेक्ट हो जाता है, फिर आपका सॉल्वेंट डायरेक्ट यहाँ से रिमूव होना शुरू हो जाता है, वहां से कॉलम के थ्रू नहीं आ रहा होता, याद रखिएगा। ठीक है, यानी Purge valve से नॉर्मली एक तरीका होता है, लेकिन dry prime जो है ये HPLC का जो वाटर का ब्रांड है उसमें एक ऑप्शन होता है कि थ्रू dry prime भी अगर आपकी बहुत ज़्यादा एयर ट्रैप हो गई तो आप उसके थ्रू भी निकालते हैं। वो कैसे निकालते हैं, देखिए आपके जो HPLC का डिटेक्टर का एक डिस्प्ले होता है उस पर स्टैरिक्स का एक बटन होता है, वहां से स्टैरिक्स के थ्रू आप जाते हैं मैनुअल के अंदर, मेनू के अंदर फंक्शन की में, फिर मेनू से आप जाते हैं फंक्शन की में। जब फंक्शन की में प्रेस करते हैं तो वहां पे आपको एक विंडो डिस्प्ले हो जाती है dry prime की, जिसको आप क्लिक करके आपने flow rate automatically system set करता है और आप Purge valve जो है आपका वो ओपन कर देते हैं। ठीक है, आप किसी भी पोर्ट को 100% करके, जहां आपको फील हो रहा है कि एयर के चांसेस है 100% ए को कर दे या बी को 100% कर दे या सी को 100% कर दे, पोर्ट डी को 100% करके, किसी को भी 100% करके थ्रू वेट प्राइम का बटन प्रेस करके Purge valve को खोल के आप एयर निकाल सकते हैं। अच्छा, इसमें एक तरीका ये करना होता है कि अगर बहुत ज़्यादा एयर ट्रैप है, जो आप Purge valve आप खोलते हैं तो उसके आगे आप सिरिंज यूज करें, सिरिंज यूज करके आप सक करें। ठीक है, आज इसका तरीका कार क्या होता है, सक करके छोड़ना नहीं है आपने, आप क्या करें, Purge valve ऑन है, वेट dry prime का आपका बटन क्लिक है, तो आप जो सिरिंज लगा के खींच के रखें, सिरिंज वापस नहीं छोड़नी, खींच के रखेंगे तो आपसे आस्ता फ्लो आना, एयर एयर निकलना शुरू, एयर निकलना शुरू हो जाएगा, आपका फिर जो सॉल्वेंट का फ्लो है वो कंटिन्यू हो जाएगा। इस तरीके से आप अपने dry prime के थ्रू सिस्टम HPLC के सिस्टम से एयर रिमूव करते हैं। क्लियर? तो बेसिकली जो पर्पज है dry prime का या Purge valve का, आपस में दोनों कनेक्टेड है, बहुत ज़्यादा लिंक है। इसके थ्रू मेन फोकस ये होता है कि आपके सिस्टम में एयर ट्रैप हो गई है तो एयर को किस तरह निकाला जाता है। ये बड़ा बेस्ट वे है, किसी भी सिस्टम में बहुत ज़्यादा ये प्रॉब्लम फेस होता है कि सिस्टम में एयर आ गई तो, तो इसी प्रोसेस के थ्रू अपने सिस्टम से HPLC एनालिसिस में आप एयर को रिमूव करते हैं। ये एक HPLC की अंदर ट्रबल शूटिंग का पार्ट है और जो यूज़र है, जो एनालिस्ट है या HPLC ऑपरेटर है, उसको इस चीज़ के बारे में पता होना चाहिए और इस चीज़ पे नो होनी चाहिए और ये ऑपरेशन उसको करना आना चाहिए कि सिस्टम से एयर कैसे निकाली जाती है। क्लियर? होपफुली ये टेक्निकल चीज़ आपको पता लग गई होगी। वीडियो को यहाँ क्लोज करते हैं। लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए। कोई आपकी क्यूरीज है आप कमेंट से पूछिए और जो लोग चैनल पर न्यू हैं चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिए, आप भूल जाते हैं, ताकि इस तरह की टेक्निकल वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहे। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।